क्लास 10 ट्रिग्नमेंटरी के एक्साइक 8.3 के कुश्चिन 4th का 10th पार याने लास्ट पार आजम कर रहे हैं देखिए ध्यान से एक टम्स में दिये 1 प्लस 10 स्क्वार है अपॉन 1 प्लस कॉट स्क्वार है फिर दूसरी दिये 1 माइनस 10 अपॉन 1 माइनस कॉट है तो यह आपस में इक्वार करना है तो हम इन दोनों को रिडियूस करके 10 स्क्वार करते हैं देखें इसमें इसमें है इसमें हम आइडेंटी यूज कर सकते हैं जो एक आइडेंटी है स्क्वार है इसको यूज कर गया नुमेरेटर में हम क्या लिखेंगे देखें स्कॉएर है और स्क wage one plus q2 कि जेमा तो कॉजीक अ्युक्स qणी तो ए हो जाएगा साइन स्क्यार अपान कॉजाए लिखा तो यह हो जाएगा सइन स्क्यार अपान कॉर्स讲 तो इस इलिडिएक नुगान अकॉज स्क्यार तो देस तो इस वील बिकाम टन स्क्यार से तो हमारा first term तो equal हो गया किसके 10 square a के बड़ावर now let us see the second term कि यह सभी square चलते आ रहे हैं देखे इस्ट्विंड numerator को हमने लिखा as it is denominator को ओल्टा करके multiply कर दिया अब ध्यांदी जेस्ट्विंड sin square a upon cos square a यह तो हो गया 10 square a अब ध्यांदी जेस्ट्विंड यह बिल्कुल ध्यांदेने वाली बात है कि cause है sin है sin है cause है यह बात एक ही है बस sin change हो जाएंगे जैसे मैं आपको बताओं कि 3 minus 2 होता है 1 2 minus 3 होगा minus 1 that is like 3 minus 2 it is 2 minus 3 तो इनका result एक ही है but different sign जो इनका sign होगा वो just opposite होगा कोई भी दो चीज़े mathematics में separate करते हैं अगर उल्टा करके करें तो answer same with different opposite sign plus है यह 3 minus 2 to 2 minus 3 minus 1 तो यहां अगर मैं दोनों cancel करूं तो आजाएगा minus 1 square इनका answer minus 1 आएगा 3 minus 2 upon 2 minus 3 like this and 2 minus 3 तो 1 upon minus 1 तो it is minus 1 तो यह fraction में भी आपने समझ लिया minus 1 तो इसमें भी cancel किया तो minus 1 बट हम क्यों कर रहे हैं क्यों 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 प्लस आजाएगा तो finally हमारे पास क्या आएगा 10 square देखिए first term हम ने लिया उसको भी 10 square है फिर second term ये लिया इसको भी 10 square है हैं इस प्रूल